हेलो एवरीवन, तो क्या हाल चाल है। तो अगर आप भी अपने फ़ोन में कुछ बहुत सारी एप्लीकेशन यूज़ करना चाहते हैं कुछ इस तरह से, जैसे कि floating apps की तरह से, आप चाहते हैं कि जो मैं ऐप खोलूँ, जो एप्लीकेशन मैं खोलूँ वो इधर से उधर मैं हटा के सक, हटा सकूँ, इधर से उधर चेंज कर सकूँ। जैसा कि आपने पीसी में देखा होगा, हम कोई एप्लीकेशन खोलते हैं उसको मिनिमाइज़ कर देते हैं थोड़ा सा, ठीक है, तो हम आधा इधर रख देते हैं, आधा इधर रख देते हैं, ऊपर नीचे, तो हम यूज़ कर सकते हैं बहुत सारी एप्लीकेशन एक ही टाइम में। लेकिन मोबाइल में हमें एक एप्लीकेशन खोलिए, स्प्लिट स्क्रीन करते हैं, उसमें दो ही एप्लीकेशन आती हैं। लेकिन कुछ मोबाइल्स हैं अब भी जिसमें होता है कि हाँ floating apps को हम यूज़ कर सकते हैं, तीन चार हम ऐप लगा के इधर उधर उनको फ्लोट भी कर सकते हैं और वहीं पर ही यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसा ही आपके पास भी हो सकता है। जी हाँ, आपके andriod मोबाइल में भी आप ऐसा कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ एक एप्लीकेशन की ज़रूरत है। जो एप्लीकेशन आपके जितने भी एप्लीकेशन आपके मोबाइल के अंदर है, बाकी सबको व्हाट्सअप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर, सारी एप्लीकेशंस में आपको एक फ्लोटिंग टैब की तरह दिखाएगा कि आप छोटा सा रखना चाहते हैं, और उसको आप साइड में भी कर सकते हैं। जैसे कि एक आइकन की तरह आप उसे कट करेंगे या फिर मिनिमाइज़ कर देंगे तो वो आइकन की तरह साइड में बनकर आ जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो वापस ओपन हो जाएगा। बहुत सारी एप्लीकेशंस आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। उनको इधर उधर रख दिया, कहीं पे भी रखना चाहें रखिए, इधर इंस्टाग्राम रखा है, इधर ट्विटर, इधर फेसबुक, इधर यूट्यूब, जो जो लगाना है इधर उधर लगाइए और यूज़ करिए बहुत ही आसानी से। जी हाँ, इस एप्लीकेशन का नाम ही है floating apps. तो कैसे यूज़ करते हैं, कैसे आप इसमें सेटिंग करेंगे, किस तरह से आप अपीयरेंस वगैरह दिखाएगा, तो स्टार्ट करते हैं। चलिए दिखाता हूँ मैं आपको।
तो आप इसको एप्लीकेशन को floating app नाम से, तो सबसे पहले आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा floating apps, ठीक है। यहाँ से मैं इसको ओपन करता हूँ तो ये देख सकते हैं यूट्यूब वगैरह सब हम यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। इसको कुछ परमिशंस चाहिए होंगी जो आपको देनी पड़ेंगी अगर आप इन्हें इसे यूज़ करना चाहते हैं। तो ऊपर की तरफ देख सकते हैं यहाँ पे आइकन बन के आ चुका है, जिससे आप इसे ओपन कर सकते हैं, ठीक है। जब भी floating app ओपन करना हो, तीन चार ऐप यूज़ करने हैं तो इस पर क्लिक करके यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ से इसे बंद कर देता हूँ। जैसे यहाँ से मैंने इसको बंद कर दिया तो ये आइकन नहीं गया है। इस आइकन को भी आप हटा सकते हैं चाहे तो, ठीक है। यहाँ से ऊपर से आप इसको हटा सकते हैं अगर चाहें तो। ये आइकन है, मैं इसको नीचे रख दिया। अब मुझे चाहिए कि मैं बहुत सारे ऐप यूज़ करने हैं मुझे एक ही बार में, तो मैंने इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ से आपको बहुत सारे एप्लीकेशंस पहले से देखने को मिल जाते हैं जो इसके अंदर हैं, ठीक है। Active window, note, barcode reader, bookmark, browser, एक अलग ब्राउज़र है इसका, कैलकुलेटर भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं कैलकुलेटर पे क्लिक किया तो ये देखिए ये कैलकुलेटर आ चुका है हमारा। ये कैलकुलेटर अलग रख दिया, इसको मैंने छोटा कर दिया तो यहाँ पे आइकन बन के आ गया। इसको मैं ऊपर रख देता हूँ। फिर से इस पर क्लिक करते हैं, कैलेंडर हो गया, कैमरा हो गया, कैमरे पे क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे अलाउ करना पड़ेगा अगर आपको कैमरा यूज़ करना है तो। तो एक कैमरे की तरह आ रहा है। वीडियो बना सकते हैं आप, फ़ोटो ले सकते हैं, रोटेट करना चाहते हैं तो ये रोटेट हो गया, ठीक है। अब इस पर यहाँ पे क्लिक कर दिया तो एक कैमरा आ गया। इसको उठा के इधर रखिए, इधर रखिए, जहाँ चाहे आप रखना चाहें। और अगर हटाना हो, बंद करना हो तो नीचे ले जाइए, बंद हो जाएगा। फिर से इस पर क्लिक करते हैं नीचे वाले ऑप्शंस पे, document viewer, dialer, Facebook, Facebook lite, ठीक है, फ्लैश लाइट, इमेज व्यूअर, ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। म्यूज़िक प्लेयर, पेंट, सर्च। अब यूट्यूब देखिए, यूट्यूब भी है यहाँ पे, ट्विटर भी है। अब यहाँ पे यूट्यूब कैसा है, यूट्यूब आपको इसमें लॉगिन करना पड़ेगा। जी हाँ, सिर्फ आप इसमें यहाँ पे सिर्फ वीडियोस चला सकते हैं। अगर आप इसके ऐप में आपको लॉगिन करना पड़ेगा अगर आप वैसे यूज़ करना चाहते हैं, अपने अकाउंट के साथ यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप वीडियोस चला सकते हैं इसके अंदर, ठीक है, जो आप चलाना चाहें। यहाँ से हम जाते हैं यहाँ पे go back, go forward, reload, open YouTube app, floating app, copy paste. यहाँ पे हमें ऑप्शंस देखने को, नो बॉर्डर, बॉर्डर नहीं चाहिए, मिनिमल बॉर्डर होना चाहिए, मैक्सिमाइज, जो भी करना है यहाँ पे save size, save position, top bottom कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे आपका व्हाट्सअप नहीं आ रहा है, फेसबुक नहीं आ रहा है, ट्विटर वगैरह वो सब नहीं आ रहा है, लेकिन आपके मोबाइल के अंदर है वो, तो आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करेंगे देखिए, यहाँ पे क्लिक मत करिए। अब आप इस ऐप को ओपन करिए इसके, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे जाएंगे थोड़ा सा, माई ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा आपको, इस पर क्लिक करिए, ठीक है। नीचे की तरफ, नीचे की साइड प्लस पे क्लिक करिएगा, क्रिएट पॉपुलर है, create U R L app, create widget app, create widget app पे यूज़ करिए, क्लिक करिए। यहाँ से यहाँ पे आप जो भी आपके मोबाइल के अंदर ऐप है उसका एक विजिट बन के आ जाएगा। क्रोम हो गया, ड्राइव हो गया, जीमेल, इन शॉर्ट्स, व्हाट्सअप देख सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप पे मैं क्लिक करूँगा और इसको सेव कर दूँगा, तो यहाँ पे व्हाट्सअप भी as a floating app use होगा। इस पर मैंने क्लिक किया तो ये व्हाट्सअप आ गया हमारा छोटा सा। नाइन हंड्रेड मैसेजेस जो हमें दिख रहे हैं यहाँ पे वो हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपका व्हाट्सअप ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आप मैसेज भी देख सकते हैं, ठीक है। फिर से प्लस पे क्लिक करते हैं, क्रिएट पॉपुलर ऐप, यहाँ से जो भी लगाना है वो लगा सकते हैं। कोई लिंक है, यूआरएल है कोई, उसका ऐप भी ऐप की तरह लगा सकते हैं उसको floating app की तरह यूज़ करने के लिए। डब्ल्यू पी एस ऑफिस हो गया, वी एल सी मीडिया प्लेयर जैसे आप यूज़ करना चाहते हैं, इन सब ऐप को आप यूज़ कर सकते हैं। मैं क्लिक किया, यहाँ से क्लिपबोर्ड ओपन हो गया, कीबोर्ड, कैलकुलेटर, कैमरा, फेसबुक, और जैसे कि म्यूज़िक प्लेयर, और ले लेते हैं जैसे व्हाट्सअप का, देखिए यहाँ पे आइकन बन के आ गया व्हाट्सअप का, ठीक है। ट्विटर, इसको भी कोने में रख देते हैं। आप इतने सारे ऐप हैं। अब आप सोच रहे हैं सबको बंद करना है एक ही बार में, क्या करना है, बंद करना है एक, एक बार में, या फिर सबको ओपन करना है एक बार में, तो कुछ मत करिए। एक्टिव विंडोज़ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप, वैसे तो आप कट कर सकते हैं जो आप चाहें। यहाँ से आप जाइए, इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ऊपर ऊपर की साइड कट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर दिए और यहाँ पे नॉट नाउ पे क्लिक करिए। यहाँ पे आपके सारे जितने भी ऐप खुले थे सब बंद हो जाएंगे एक बार में, ठीक है। इस पर क्लिक कर देंगे तो आप आइकन पे आ जाएंगे, इस पर क्लिक कर देंगे तो सब साइड में चले जाएंगे।
तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिएगा, अच्छा लगता है।